चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं you Tense में present perfect tense. Present perfect tense, perfect का मीन्स ही होता है पूर्ण, पूर्ण का मीन्स होता है टू कंप्लीट। मतलब इस Tense में वर्तमान समय में हमारा कार्य क्या हो चुका होता है, पूर्ण हो चुका होता है, कंप्लीट हो चुका होता है। इसका पहचान क्या है, चलिए हम पहचान को पहले देखते हैं। इस Tense में हिंदी वाक्यों में मेन वर्ब, मेन वर्ब का मीन्स होता है मुख्य क्रिया। मुख्य क्रिया का मतलब ये होता है कोई भी कार्य, जैसे पढ़ना, लिखना, हंसना, गाना, रोना, याद करना, ये सभी हमारे मेन वर्ब में आते हैं। इस Tense में हिंदी वाक्यों में मेन वर्ब मुख्य क्रिया के साथ चुका है, चुकी है, चुके हैं, चुका हूँ, लिया है, दिया है, ली है, दी है, की है आदि शब्द आते हैं। मतलब इस Tense का पहचान ही यही है कि हिंदी वाक्य में ऐसे सभी आएंगे। इसमें मेन वर्ब मुख्य क्रिया के थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। जो हमारा मेन वर्ब होता है उसका कौन सा फॉर्म यूज करेंगे, थर्ड फॉर्म। इसमें हेल्पिंग वर्ब हैज या हैव का प्रयोग करते हैं। थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हैज का प्रयोग करते हैं। थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट का मीन्स ये होता है he, she, it, Ram, Sita, table, chair. मतलब एक वस्तु की यदि बात की जाती है तो थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट में आते हैं और बाकी सभी सब्जेक्ट के साथ हम प्रयोग करते हैं हैव का। बाकी सभी सब्जेक्ट में क्या आएंगे, जो I, we, you, they, he, they, these, those, ये सभी आएंगे। चलिए हम फॉर्मेट को देखते हैं। अफर्मेटिव सेंटेंस, अफर्मेटिव सेंटेंस का मीन्स होता है सकारात्मक वाक्य। इसका क्या पहचान है, इसमें एकदम साधारण बात होती है, न नहीं शब्द कभी आते हैं और न ही इसमें कभी प्रश्न पूछे जाते हैं। इसका रूल क्या है, पहले आप सब्जेक्ट को राइट करेंगे, उसके बाद हैज या हैव को राइट करेंगे अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। यदि हमारा subject third person singular subject होगा, जो अभी आपको मैंने ऊपर बताया, यदि थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो हैज का प्रयोग करेंगे और बाकी कोई भी सब्जेक्ट आएगा आप हैव का प्रयोग करेंगे। उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे, उसके बाद ऑब्जेक्ट का प्रयोग करेंगे। चलिए हम एग्जाम्पल के माध्यम से इसको समझते हैं। वह स्कूल गया है, तो यहाँ पर जाने का काम पूरा हमारा क्या हो गया, कंप्लीट हो चुका है। और कौन गया है, वह, वह को क्या बोलते हैं, ही। और ही हमारा थर्ड पर्सन है, इसलिए इसके साथ किसका प्रयोग करेंगे, हैज का। He has go का थर्ड फॉर्म क्या होता है, गॉन टू स्कूल। रमेश और सुरेश खेले हैं। यहाँ रमेश और सुरेश दो लोगों का नाम है और अभी मैंने आपको क्या बताया, दो लोगों के नाम या कई वस्तु लोगों के नाम के साथ किसका प्रयोग, क्या प्रयोग करते हैं, हैव का। Ramesh and Suresh have played.
आप चाहे रमेश और सुरेश खेले हैं या खेल चुके हैं, दोनों का मीनिंग सेम है, चाहे आप जो बोल सकते हैं। नेगेटिव सेंटेंस, नेगेटिव सेंटेंस का मीन्स होता है नकारात्मक वाक्य। नकारात्मक वाक्य में क्या होगा कि नहीं शब्द आते हैं। मैंने इस किताब को नहीं पढ़ा है तो नहीं शब्द आएंगे, तो हमारा रूल क्या है, पहले सब्जेक्ट हैज हैव, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हैज हैव का प्रयोग करेंगे, उसके बाद नॉट का प्रयोग करेंगे क्योंकि यह नेगेटिव सेंटेंस है, और वर्ब का थर्ड फॉर्म ऑब्जेक्ट, बाकी सब वैसे ही रहेगा। मैंने इस किताब को नहीं पढ़ा हूँ, तो मैंने बोले, मैं बोले या मैं मुझको बोले, दोनों का मीनिंग सब सेम है। मैंने को आई बोल दिया और आई के साथ किसका प्रयोग करेंगे, हैव, आई के साथ हैव का, उसके बाद not, read का थर्ड फॉर्म प्रोनाउंसिएशन रेड बोलते हैं इस किताब को, this book. इसके बाद हम देखते हैं interrogative format. Present perfect tense का इंट्रोगेटिव फॉर्मेट का मीन्स होता है प्रश्नवाचक वाक्य। जो फर्स्ट टाइप का इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है इसको हम यस नो टाइप का भी बोलते हैं क्योंकि इसका जवाब हम यस या नो में देते हैं। चलिए रूल हमारा क्या है, पहले हैज हैव राइट करेंगे अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। हमारा सब्जेक्ट क्या है उसी के अकॉर्डिंग हैज हैव का प्रयोग करते हैं। यदि हमारा subject third person singular subject होगा तो हैज का सबसे पहले प्रयोग करेंगे, और यदि हमारा सब्जेक्ट बाकी सब्जेक्ट बी यू दे ये सब्जेक्ट आएंगे तो उसके साथ हैव का प्रयोग करेंगे। उसके बाद इस प्रकार के सेंटेंस में यदि नेगेटिव सेंटेंस आएगा, नकारात्मक रहेगा, तो सब्जेक्ट के तुरंत बाद नॉट का प्रयोग करेंगे, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे, उसके बाद ऑब्जेक्ट का प्रयोग करेंगे, उसके बाद लास्ट में हम क्वेश्चन मार्क का प्रयोग करेंगे। इस प्रकार के वाक्यों में क्या शब्द सबसे पहले आएगा, तो क्या शब्द के लिए हम सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही हैज या हैव का प्रयोग करेंगे। यदि वही रूल्स, यदि हमारा सेंटेंस सब्जेक्ट जो रहेगा थर्ड पर्सन सिंगुलर रहेगा तो हम सबसे पहले हैज का प्रयोग करेंगे और बाकी सब्जेक्ट रहेगा तो हैव का प्रयोग करेंगे। तो क्या हम पढ़ चुके हैं, तो यहाँ पर क्या शब्द सबसे पहले आया है, तो इसका जवाब हम यस या नो में दे सकते हैं, इसीलिए इसको यस नो टाइप का सेंटेंस बोलते हैं। तो यहाँ पर सब्जेक्ट कौन है, हम। हमको इंग्लिश में बोलते हैं बी, और बी हमारा क्या है, प्लूरल नंबर्स है। प्लूरल नंबर्स के साथ या प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हैव का प्रयोग करते हैं सबसे पहले। टीच का मीन्स पढ़ाना, उसका थर्ड फॉर्म टॉट और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। क्या वे अपने भाई के साथ जा चुके हैं, तो यहाँ पर जाने का काम कंप्लीट हो चुका है, लेकिन क्या से स्टार्टिंग है, यहाँ पर सब्जेक्ट वे है और वे को इंग्लिश में दे बोलते हैं और दे के साथ हैव का प्रयोग करेंगे। उसके बाद जाने को गो बोलते हैं, लेकिन गो का थर्ड फॉर्म गॉन होता है, और वे अपने भाई के साथ विद their brother. और एक चीज़ मैंने और बताया था कि वे के साथ मतलब दे के साथ अपने के लिए क्या यूज करेंगे, देयर, ही के साथ हिज, सी के साथ हर, राम के साथ हिज और सीता के साथ हर, और वी के साथ अवर, और यू के साथ योर. ये सभी आपको याद होने चाहिए, इसको मैं किसी और वीडियो में बताया हूँ। W H interrogative sentence, W H interrogative sentence इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि आ, इसका जो हिंदी वाक्य का सेंटेंस होता है उसमें क्वेश्चनिंग वर्ड्स बीच में आते हैं। मतलब जो क्वेश्चनिंग वर्ड्स होते हैं उसमें डब्ल्यू एच लेटर मौजूद होते हैं, इसलिए हम इसको डब्ल्यू एच इंट्रोगेटिव सेंटेंस बोलते हैं। इस प्रकार के वाक्यों के बीच में क्यों, कैसे, कहाँ, कब आदि शब्द आते हैं। और क्यों को इंग्लिश में वाई बोलते हैं, कैसे को हाउ बोलते हैं, कहाँ को वेयर बोलते हैं, कब को वेन बोलते हैं। इसलिए और हर क्वेश्चनिंग वर्ड के बी, बीच में या क्वेश्चनिंग वर्ड में डब्ल्यू एच लेटर आते हैं। चलिए हम रूल को देखते हैं। रूल हमारा क्या है, पहले डब्ल्यू एच उस क्वेश्चनिंग वर्ड का ही इंग्लिश ही राइट कर देंगे। जो हिंदी में हमारा सेंटेंस आया रहेगा तो जो क्वेश्चनिंग वर्ड होगा उसको सबसे पहले राइट कर देंगे। उसके बाद हैज है सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग से यूज करेंगे, नहीं रहेगा, नहीं शब्द रहेगा तो नॉट का प्रयोग कर देंगे। उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म प्रयोग करेंगे, उसके बाद ऑब्जेक्ट, लास्ट में क्वेश्चन मार्क। चलिए हम सेंटेंस के माध्यम से, मेरी माताजी भोजन कैसे पकाई हैं, तो यहाँ पर कैसे वर्ड आया है या कैसी पका चुकी हैं, ऐसे भी हम बोल सकते हैं। मेरी माताजी भोजन कैसे पकाई हैं या कैसे पका चुकी हैं, दोनों का मीनिंग सेम है। लेकिन अब ज़्यादातर केसेस में चुका है, चुकी है का प्रयोग नहीं किए जाते हैं। चलिए हम सेंटेंस को देखते हैं। तो पहले क्या करेंगे, हम इस क्वेश्चनिंग वर्ड का स्पेलिंग राइट, वर्ड्स राइट करेंगे, हाउ बोलते हैं। उसके बाद माय मदर को singular, my brother, my sister या माय फादर जो भी आएगा इसको हमेशा सिंगुलर की तरह ट्रीट करते हैं। माय मदर के साथ किसका प्रयोग कर देंगे, हैज, और नहीं शब्द होता तो नॉट लगाते। कुक का मीन्स पकाना होता है, कुक्ड अ फूड। अ भी यूज कर सकते हैं, दे यूज करते हैं। यदि हमें भोजन के बारे में पता नहीं है, जिसे हम नहीं पका रहे हैं तो अ लगाएंगे, और यदि उस भोजन के बारे में पहले पता है तो वहाँ पर द का यूज। वे बाजार कैसे गए हैं या कैसे जा चुके हैं, दोनों का मीनिंग सेम है। पहले हम कैसे इंग्लिश क्वेश्चनिंग वर्ड्स को राइट करेंगे, हाउ, उसके बाद सब्जेक्ट क्या है, वे, वे को इंग्लिश में दे बोलते हैं, दे के अकॉर्डिंग से हम किसका प्रयोग करेंगे, हैव, क्योंकि यह प्लूरल सब्जेक्ट है। गा, गो का मीन्स होता है जाना, उसका थर्ड फॉर्म होता है गॉन टू मार्केट, लास्ट में क्वेश्चन मार्क। राम भोजन कब पकाया है, तो पहले कब, कब पकाया है या कब पका चुका है। कब की इंग्लिश को वेन, इंग्लिश कब को इंग्लिश में वेन बोलते हैं, और सब्जेक्ट क्या है, राम, राम को राम ही राइट कर दिए, राम किसी एक का नाम है इसलिए थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है, उसके साथ हैज का प्रयोग करेंगे, कुक्ड अ फूड।